सड़क के चलते पेड़ से टकराया था सुबह के टाइम मॉर्निंग, और यहीं पे उसका मर्डर हुआ था इस पेड़ के नीचे, पेड़ के आसपास ही। यार रोज आए दिन कोई ना कोई गिरता रहता है, रोज चोटिल होते हैं रोड पे, रोज आए दिन चोट खाते रहते हैं।
वो रोड नहीं बन पाई है। ये देखिए, अभी देखिए, अभी देखिए आप ये करंट इस समय देखिए आपकी लाइव लोकेशन जो चल रही है, है ना, अभी गाड़ी पलटने से बच गई।
कि ये जो मेन रोड को मुर्दा है, यहाँ से जब गाड़ी भी जाती है तो ना तेज़ का जो धक्का लगता है लोगों को, इससे कभी कभी जो है दुर्घटना भी बढ़ सकती है, क्योंकि ये बीच रोड में है। नमस्कार, आप देख रहे हैं news thirty one और मैं हूँ आपके साथ भावना। इस वक्त हम गौला बाईपास रोड में मौजूद हैं। जैसे कि आप जानते हैं, उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी जी, उन्होंने जो है उत्तराखंड में जो गड्ढे हैं जिन सड़कों पे, उनको गड्ढा मुक्त करने के हर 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 जगह पे निर्देश दिए थे। हालांकि haldwani की हम बात करेंगे बहरहाल, क्योंकि हम haldwani में मौजूद हैं, तो haldwani में कहीं ना कहीं कुछ जगहों में जो उनके आदेश हैं वो फेल नज़र होते आए हैं। बता दूँ, इस वक्त जो गोला बाईपास रोड में हम मौजूद हैं, यहाँ पर कई जगह ऐसा नहीं है कि गड्ढे नहीं भरे गए, कई जगह ऐसा है जहाँ गड्ढे भरे गए हैं, लेकिन अभी भी कई बड़े बड़े गड्ढे हैं जो अभी भी मौजूद हैं। आप मेरे बगल में लाइव तस्वीरें देख सकते हैं, गोला बाईपास रोड से जो छनी बाजार को रोड जाती है, वहाँ की जो ये रोड है, इस इसमें जो इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं, इसको तो अभी तक भरा नहीं गया है। बहरहाल आगे की भी आपको लाइव तस्वीरें दिखाएंगे, क्योंकि जिस प्रकार से हमें खबर मिली थी उसमें अभी बहुत सी ऐसी जगह हैं जहाँ पे गड्ढे नहीं भरे गए हैं और उससे जो स्थानीय लोग हैं उनको काफ़ी दिक्कत होती है। जो अगर किसी मरीज़ को अगर अस्पताल भी जाना हो तो उनको उसमें काफ़ी दिक्कत होती है। आप बगल में लाइव तस्वीरें देखें कि ये जो मेन रोड को मुर्दा है, यहाँ से जब गाड़ी भी जाती है तो ना तेज़ का जो धक्का लगता है लोगों को, इससे कभी कभी जो है दुर्घटना भी बढ़ सकती है, क्योंकि ये बीच रोड में है और एक तरफा रोड में ये जो पूरा गड्ढे बने हुए हैं और इसमें बस बजरी डाल के रखी हुई है। हालांकि जो मुख्यमंत्री धामी जी के आदेश थे कि जो गड्ढा मुक्त कराया जाए, वो यहाँ पर तो मुझे haldwani में फेल होते नजर आ रहे हैं। हम आपको आगे जाके कुछ लाइव तस्वीर दिखाएंगे, कोई लोग भी मिलते हैं तो उनसे भी बात करते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको गोला बाईपास रोड की कुछ तस्वीरें दिखाई थी कि वहाँ पर जो गड्ढे नहीं भरे गए, और इस वक्त मैं ठीक सुशीला तिवारी के पीछे जो रोड मिलती है वहाँ मौजूद हूँ। बता दूँ ये कोई गली भी नहीं है, ये मुख्य मार्ग से ही मिलती है कहीं ना कहीं। और यहाँ पर तो हम जैसे आपको गड्ढा मुक्त दिखाने आए थे कि गड्ढे जो अभी भी भरे नहीं है, पर यहाँ अगर आप लाइव तस्वीरें देखेंगे तो यहाँ सड़क ही नहीं है। बता दूँ ये जो सड़क थी ये पूरी की पूरी ख़राब हो चुकी है, इसमें सिर्फ बजरी पड़ी है, इसमें तो ना काम किया गया ना आगे जो मुख्य रोड है, मेन रोड जो मिलती है, वहाँ पर भी जो है छोटे छोटे गड्ढे उनको भी नहीं भरा गया है। अभी लोगों को इससे काफ़ी दिक्कत हो रही है। हम आपको वहाँ की भी तस्वीरें दिखाएंगे। बहरहाल आप यहाँ की तस्वीरें देखें कि यहाँ पर भी जो है अभी तक सड़क का कोई निर्माण कार्य नहीं हुआ है, ना तो आगे जो गड्ढे भरे गए यहाँ नहीं भरे गए। हालांकि जो मुख्य मुख्य रोड है, मेन रोड है जहाँ से बाज़ार को आते जाते हैं, वहाँ पर विभाग ने अपना कार्य भले ही किया हो, बट यहाँ पे जो मुख्यमंत्री जी के आदेश थे वो यहाँ पर कहीं ना कहीं फेल होते नजर आ रहे हैं। और समय की यदि मैं बात करूँ तो पंद्रह अक्टूबर तक मुख्यमंत्री ने सभी को आदेश दिया था कि गड्ढे मुक्त सड़क कराने को, लेकिन आज सत्रह अठारह अक्टूबर दो दिन दो तीन दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक जो है जिन जिन जगहों में मैंने आपको तस्वीरें दिखा रही हूँ वहाँ पर तो गड्ढे मुक्त नहीं हो पाया है। तो ये सुशीला तिवारी को जो मेन रोड है वो ये जो है मेन रोड को मिलती है और सुशीला तिवारी के ठीक बगल में या यहाँ पर जो है काफ़ी आबादी आती जाती रहती है। आप मेरे बगल में देख ही सकते हैं लगातार जो आवाजाही वाहनों की वो लगी पड़ी है और बगल में ही नहर आप देख सकते हैं। इस पर जो है अभी तक जो रैंप बनाया जाता है नहर को बचाने के लिए वो इसमें नहीं बनाया गया है। और यहाँ की जो गड्ढे मुक्त सड़कें की बात करी थी वो यहाँ पर भी फेल होता नजर आया। लाइव तस्वीरें देखें कि यहाँ पर जो काफ़ी बड़े बड़े गड्ढे, एक गड्ढा नहीं मिलेगा आपको, यहाँ पूरी सड़क जो है गड्ढे में ही जो ऐसा लगता है कि समा चुकी है। और अगर आप नहर भी देखें तो अगर कभी गड्ढे से इंसान अगर कहीं नहर में ही गिर जाएं तो वो कितना बड़ा दुर्घटना हो सकता है। यहाँ के जो लोग आप जा रहे हैं उनको ही देख सकते हैं कितनी परेशानी हो रही है। और ये सड़क अभी से नहीं, काफ़ी समय से ख़राब है। और यदि मुख्यमंत्री ने आदेश दिए हैं कि गड्ढा मुक्त अगर सड़क करे जाएँ तो अभी तक क्यों विभाग यहाँ पर नहीं पहुँचा। और आप देख सकते हैं किस प्रकार से सड़कें यहाँ हो रखी हैं और लोगों को यहाँ पे कितनी दिक्कत हो रही है। यहाँ आप देख रहे हैं, आप आपकी नज़र उतनी दूर तक पड़ेगी तो वहाँ तक जो है पूरे गड्ढे ही गड्ढे भरे हैं। यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनसे भी बात करते हैं। बहरहाल आप देखिए कि जो नहर और रोड है उसमें भी कोई अंतर नहीं है। यहाँ पे ना रैंप लगाया गया है। अगर किसी को अगर दुर्घटना यहाँ पे होती तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। बहरहाल हम आपको पूरी तस्वीरें दिखा रहे हैं, आप तस्वीरें देखिए और लोगों से बात करते हैं। तो अब हम थोड़ा आगे चल के आए हैं क्योंकि आगे जब आप देखेंगे ना तो ये रास्ता यहीं से शुरू होता है, पूरा मार्केट यहीं को मिलता है, कहीं ना कहीं मुख्य मार्ग इसको हम कह सकते हैं क्योंकि ये पूरा मेन रोड है। यहाँ पे लगातार आवाजाही लोगों की रहती ही है। और जिस प्रकार से गड्ढा मुक्त की बात मैंने आपको बताई थी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सड़क तो थी जो अब पूरी ख़राब हो चुकी है और यहाँ से लोगों को काफ़ी दिक्कत होती है। जब अगर एंट्री में इस रोड का ऐसा हाल है तो आप सोच सकते हैं कि आगे जाके रोड का क्या हाल हो रखा है। और लगातार जैसे आवाजाही चली रही है, आप देख ही सकते हैं किस प्रकार से। और देखिए अब कितनी ख़राब है सड़क। यहाँ पे जो कुछ व्यक्ति हैं उनसे हम बात करते हैं। जी हाँ
और मेन रोड है और आप देख भी रहे हैं जिस तरीके से गंदगी हो रही है यहाँ पर कि इतने चलना दुश्वार हो जाता है।
जी
अचानक बाई चांस कोई ट्रैफिक इसमें भीड़ लग जाती है, कोई आ जाए तो चोट फेट लगने की बहुत ज़्यादा संभावनाएं बन जाती हैं।
जी जी
ऐसे में सरकार को ये देखना चाहिए कि जो भी यहाँ के पार्षद हैं, जो भी हैं, है ना, उन्होंने हालांकि और भी काम करवाए हैं, अच्छे काम करवाए हैं पार्षद जी ने, मगर ये जो मेन रोड है एक पर्टिकुलर सुशीला तिवारी के पीछे से नहर से जो बगल से आ रही है वो रोड नहीं बन पाई है।
जी
ये देखिए, अभी देखिए, अभी देखिए आपका ये करंट इस समय देखिए आपकी लाइव लोकेशन जो चल रही है, है ना, अभी गाड़ी पलटने से बच गई।
जी जी। तो जैसे पंद्रह अक्टूबर तक मुख्यमंत्री ने सभी को आदेश दिए थे कि गड्ढा मुक्त सड़क करी जाए और यहाँ पे तो मुख्य रोड है, यहाँ पर तो अभी तक कोई काम नहीं हो पाया है। तो क्या आपको पता है कि ऐसी और कई सड़कें हैं और यहाँ पर काम नहीं हो पाया है? आप तो यहाँ के निवासी होंगे।
जी जी हाँ मैम, ये कंटिन्यू वैसे वर्क वर्किंग में है, ऐसा नहीं है कि कहीं काम नहीं हो पा रहा है, बट मेन रोडों को पहले प्रेफरेंस दिया गया है।
जी जी जी
और जो ये गड्ढा देख रहे हैं, अभी आपने लाइव देखा कि एक गाड़ी पलटने से बच गई है ना।
हाँ जी
तो then क्या है कि धीरे धीरे करते हुए आ रहे हैं, इनको भी जल्दी से जल्दी हमारी बीजेपी सरकार जो है जल्दी से इसका निवारण करेगी और अच्छे कार्य कार्य कर रही है।
जी
ऐसा नहीं कि बीजेपी सरकार में जो जितने कार्य हुए हैं अभी तक धामी जी ने इतना अच्छा कार्य किया हुआ है कि उनकी सराहना हम करते हैं उनके कार्यों की, है ना।
हम्म, जी
मैं पार्टी के उससे नहीं बोल रहा हूँ, मगर जो एक जेन्युइन है, जो हमारे भावी मुख्यमंत्री बने हैं ये धामी जी, इनके लिए मेरे मेरे पास निशब्द हूँ उनके बारे में बोलने के लिए।
जी हम्म जी। तो जैसे कि सड़कें तो ख़राब ही हैं और कहीं ना कहीं जो नहर है वो काफ़ी सड़कों से एक साथ ही है, उसमें रैंप वगैरह का भी निर्माण नहीं हो पाया है। तो जैसे कि आपने अभी खुद ही बताया कि और हमारे सामने जैसे घटना हुई है कि अचानक से ऐसे पलट गया, तो कभी ना कहीं जैसे अगर रोड ख़राब है तो नहर में गिरने का भी डर है, दुर्घटना काफ़ी बढ़ सकती है इससे।
हाँ मैम, ये तो ज़रूरी है। अभी रैंप जो वहाँ आपने देखा होगा जो एफ टी I है उससे लगती हुई रैंप आ गई है, बट इसी तरीके से यहाँ पर इस नहर पे भी कार्य होना चाहिए और वो भी कार्य जल्दी ही रैंप का शुरू होने वाला है यहाँ पर।
जी जी अच्छा, तो आप यहीं के निवासी हैं?
जी जी हाँ।
इसके बारे में विभाग को बताया आपने कभी, सड़क के लिए या रैंप के लिए कभी?
नहीं, जो हमारे पार्षद हैं वो लोग हमेशा इसके लिए कार्यरत हैं और जो अमित बिष्ट जी पार्षद हैं, यहाँ पर नीरज बगड़वाल जी पार्षद हैं, वो हमेशा जो जनता की परेशानियां हैं, गतिविधियां हैं, उन पर हमेशा अपना पूरा फोकस किए हुए हैं और वो समाज के लिए पूरे अपना कार्य कर रहे हैं, है ना।
जी। अच्छा। जी जी जी
और जो भी हमारे यहाँ पर जो जनता है, जो हमारे यहाँ के प्रॉब्लम्स हैं, वो अपने अपने वार्ड की, सब अपने अपने वार्ड के कार्य को पूर्ण पूर्ण रूप से निर्वाह कर रहे हैं।
कर रहे हैं। जी। तो जैसे कि आप यहाँ के निवासी हैं, तो ये सड़क कब से यहाँ पे ख़राब है अगर बताएं सब?
मैम, सड़क अभी बीच में ये शुरुआत क्या कहते हैं हुई थी, तो बहुत टाइम से ये सड़क ख़राब थी, फिर बीच में बनी, बट अभी आपने देखा होगा कि चार पाँच दिन कंटिन्यू बारिश हुई थी, तो उसके वजह से ये रोड ख़राब हुई हुआ है।
अच्छा अच्छा।
और अब जल्दी ही इसका निर्माण भी किया जाएगा और जल्दी ही इसके लिए कार्य किया जा रहा है।
तो आपने देख ही लिया कि कैसी ये सड़क है और अभी हमारे सामने लाइव जो एक कहीं ना कहीं एक टुक-टुक अभी पलट गया था, जो हालांकि गनीमत रही कि किसी को चोट नहीं पहुंची और यहाँ पे दीवार लगी थी इसकी वजह से वो बच गए, लेकिन अभी तक इस सड़क में काम नहीं हुआ है। और हमने एक व्यक्ति से बात करी और भी यहाँ लोग अगर आते तो उनसे बात करेंगे। कब जैसे उन्होंने बताया कि बारिश में ये सड़क ख़राब हुई थी, तो अब तो बारिश ख़त्म हो गई है, तो अब तक तो ये काम हो जाना चाहिए था और पंद्रह अक्टूबर का जो समय दिया गया था वो भी अब जा चुका है। तो अब शायद ही विभाग विभाग के पास कोई बहाना हो इसको पूरा करने का। तो यहाँ के जो लोग हैं उनसे बात करते हैं। बहरहाल, आप यहीं के निवासी हैं?
नहीं, यहीं के नहीं हैं, हम तो बिहार के हैं, मगर यहाँ काम कर हाँ, आवाजाही यहाँ करते हैं।
अच्छा, आवाजाही तो करते होंगे काम के लिए? तो जैसे कि अभी अभी यहाँ पे एक टुक टुक भी पलटा था, और कब से आप, आपको यहाँ से आवाजाही करते हैं, तो क्या कब से नहीं बनी है सड़क?
ये सड़क तो बनी थी मगर अब फिर टूट गया है।
अच्छा, तो जैसे पंद्रह अक्टूबर तक समय दिया गया था विभाग को कि गड्ढे मुक्त करे सड़क, और यहाँ पर तो नहीं हो पाया, क्या लगता है?
अब तो गड्ढा बन जाना चाहिए ना, जब होगा तो बनिए जाएगा।
हाँ, दुर्घटना काफ़ी बढ़ रही है इससे।
अब इससे तो हम नहीं देखते हैं कि क्या दुर्घटना यहाँ क्या हुआ क्या नहीं, मगर हम आते हैं जाते हैं तो ऐसे ही टूटा
जी जी। अगर कोई तेज़ रफ्तार में आता है, ऐसे गड्ढों में फंसता है, तो दुर्घटना तो हो ही सकती है ना।
तेज़ रफ्तार में आएगा तो।
जी।
ये सुशीला तिवारी तक, मगर बन नहीं पा रही है। कई बार इसका प्रपोजल चलेगा, कई बार पास हो गई, कई बार कुछ हो चुकी है, मगर बनने का नाम नहीं ले रही मैडम।
तो ये अब पहले से ऐसी खराबी है?
हाँ, पहले से शुरू से स्थिति है, रोज़ आए दिन कोई ना कोई गिरता रहता है, रोज़ चोटिल होते हैं रोड पे, रोज़ आए दिन चोट खाते रहते हैं।
जी।
एक तो बल्कि इस पेड़ से टकरा के एक का तो मर्डर भी हुआ था इसी रोड में, अभी कुछ दिन पहले पेड़ सड़क के चलते पेड़ से टकराया था सुबह के टाइम मॉर्निंग, और यहीं पे उसका मर्डर हुआ था इस पेड़ के नीचे, पेड़ के आसपास ही।
सड़क के चलते ऐसे गड्ढे वाली सड़कें काफ़ी जो है दुर्घटना को बढ़ावा दे रही हैं कहीं ना कहीं।
जी जी जी, पूरा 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 दुर्घटना बढ़ावा दे रही है।
जी, और कहीं ना कहीं जैसे कि बात आई थी कि मुख्यमंत्री ने पंद्रह अक्टूबर तक सभी सड़कों को गड्ढा मुक्त करने की बात कही है,
कोई गड्ढा मुक्त नहीं हो मैडम, कोई गड्ढा मुक्त नहीं है। शहर की स्थिति ऐसी है, सब जगह पूरी सड़क गड्ढे, सब गड्ढा मुक्त है, सब गड्ढे से हैं सब रोडों में।
कहीं ना कहीं उनके आदेश को नहीं विभाग फॉलो कर रहा है।
कोई कोई नहीं, सब अवहेलना हो रही है आदेश की।
तो आपने पूरी स्थिति देख ही ली कि जो मुख्यमंत्री जी के आदेश थे उसके बाद भी कहीं ना कहीं गड्ढा मुक्त सड़क haldwani में कुछ जगहों में फेल हो चुका है। और ये जो स्थिति हमने दिखाई, काफ़ी जो दुर्घटना को बढ़ावा दे रहे हैं ऐसी सड़कें, इसको अगर जल्द से जल्द ठीक कर दिया जाए तो वो बेहतर होगा। बहरहाल इस रिपोर्ट में इतना ही है। ऐसी तमाम ग्राउंड रिपोर्ट्स के लिए बने हमारे साथ। कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं भावना, धन्यवाद।